Welcome to our channel Gyapan Academy. लगा दीजिए एक दूसरे से होड़, क्योंकि इस वीडियो में है पूरे civics का निचोड़, यानी कि आपका ये पूरा का पूरा वीडियो दीर्घोत्तरीय से क्वेश्चन से भरा हुआ है और प्रश्न कोई भी हो उत्तर यही होगा, यानी कि तीन चार क्वेश्चन बनाया गया है और उसका उत्तर ऐसा सेट किया गया है कि तीनों चारों में से कोई भी क्वेश्चन पूछ दे वही आंसर दीजिएगा, एकदम वही आपका सही होगा। यानी कि आप सुने होंगे कि एक तीर से दो निशाना होता है, यहां एक तीर से सात आठ निशाना होगा, यानी कि एक ही आंसर सात आठ क्वेश्चन का आंसर होगा। इतना शानदार तरीका से बनाया गया है। एग्जाम है ना करीब, डर लग रहा है ना, डरने की अब जरूरत नहीं है। पूरा नागरिक शास्त्र का निचोड़ इस वीडियो में देखेंगे। अगर एक बार वीडियो देख लेते हैं, कभी नहीं पढ़े, और इतना क्वेश्चन बस सिर्फ रट लीजिए जितना दीर्घोत्तरीय यानी लॉन्ग टाइप पढ़ाया गया, बस एग्जाम में top of the best marks आपका होगा। तो बिना देर के हम लोग वीडियो की तरफ चलते हैं।
यह क्वेश्चन आपके एग्जाम में जरूर आएगा, रट लीजिए बाबू, यह क्वेश्चन आपके एग्जाम में जरूर आएगा। देखिए प्रश्न कोई भी हो उत्तर यही होगा, या फिर ये प्रश्न पूछे या फिर ये प्रश्न पूछे, दोनों में कोई पूछे यही आंसर लिखिएगा तो आपका वही आंसर सही हो जाएगा। देखिएगा मस्ट वीवीआई और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्या क्वेश्चन कह रहा है कि लोकतंत्र में सत्ता की साझेदारी क्यों जरूरी है, यानी लोकतंत्र का मतलब है लोगों के शासन में सत्ता की साझेदारी क्यों किया जाता है। सत्ता का साझेदारी का मतलब समझते हैं, मान लीजिए कि कोई सरकार है और सरकार अपनी सत्ता को, यानी जो भी अगर जीती हुई सरकार है, ठीक है, तो अपनी शक्तियों को हर जात में हर वर्ग में बांट दी है। पता है क्यों? क्योंकि किस वर्ग में कौन सी समस्याएं हैं उस वर्ग के लोग आराम से सरकार तक पहुंचा दे। पहले होता क्या था कि कोई भी बड़े व्यक्ति होते थे जो पैसा रुपया वाले, वो क्या करते, सत्ता में यानी इलेक्शन जीत जाते थे, चुनाव जीत जाते थे और सिर्फ अपने ही धर्म और जात के लोगों को क्या करते थे, मदद करते, दूसरे जात और धर्म के लोगों को मदद नहीं करते। तो सरकार ने उपाय लगाया कि सब धर्म के लोगों को बांट दिया अपनी शक्तियों को, सब धर्म के लोगों को एक एक उठा करके अपना अपना नेता बना दिया, ताकि अपने अपने वर्गों में जो समस्याएं वो सरकार तक क्या करे, पहुंचाए। इसीलिए सत्ता को बंटवारा किया गया। यहाँ देखिए, ताकि कोई भेदभाव नहीं रहे। यहाँ समझिए, लोकतंत्र में सत्ता की साझेदारी जरूरी होने के मुख्य कारण है समाज के हर हिस्से का उचित विकास, भाईचारे बनाए रखना। सब हिस्से का विकास हुआ क्योंकि सब समस्या कोई बताएगा, और किसी एक समाज का वर्चस्व सत्ता में न रहे, किसी भी एक समाज का सिर्फ दबदबा सत्ता में नहीं रहे, सब किसी का रहे। ये नहीं कोई कहे कि हमारे बाबूजी मुखिया हैं, हमारे बाबूजी विधायक हैं, ऐसा कोई ना कहे। सत्ता का बंटवारा सब जगह होना चाहिए, सभी धर्म जात के लोग सब पद पे रहे, ठीक है। इनमें कोई दो राय नहीं है कि एक समाज का सर्वांगीण विकास उनके लोगों के विकास के बिना संभव नहीं होता है। अगर एक समाज है, पूरा सोसाइटी का बात करें तो पूरे समाज, पूरे देश का विकास कब होगा? जब एक एक आदमी विकास करेगा, एक एक आदमी पैसा कमाएगा, तो सब मिल करके पूरा देश विकास करेगा, ठीक है। इसीलिए इसके सत्ता के साझेदारी लोकतंत्र के लिए जरूरी होता है, ताकि देश का सर्वांगीण विकास हो सके। सर्वांगीण का मतलब होता है पूरे देश का विकास, सब आदमी का विकास। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, हमको लग रहा है कि पाँच से सात बार पूछा गया, लगातार पूछा है, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, लगातार ये सब पूछा है क्वेश्चन। तो देखिए, आतंकवाद लोकतंत्र की चुनौती, अगर ये क्वेश्चन पूछे या आतंकवाद लोकतंत्र की चुनौती है कैसे ये पूछे, तो उसका आंसर यही हो जाएगा।
आप बताइए, लोकतंत्र में लोगों का शासन होता है, लोग नेता चुनते हैं। आप बताइए कि लोग जब नेता चुनते हैं उसमें आतंकवाद आ जाए, भ्रष्टाचार आ जाए, आतंकवादी लोग आए, तो लोकतंत्र के लिए चुनौती होगा कि नहीं? तो वो तो होगा ही, क्योंकि लोकतंत्र में सबसे ज़्यादा नुकसान पहुंचेगा। तो वो कैसे पहुंचेगा, वही आंसर लिखना है। देखिए, आज भारत सहित पूरा यहाँ पे सहित दुनिया के अधिकांश देशों में आतंकवाद की समस्या से ग्रसित हैं, जो लोग की लोकतंत्र की एक गंभीर चुनौती के रूप में सामने आए। आतंकवाद के कारण किसी भी देश की अखंडता एवं एकता के लिए खतरा उत्पन्न कर सकती है। ठीक है, आतंकवाद के चलते लोग हिंदू मुसलमान लड़ रहे हैं, क्योंकि काम कर रहे हैं आतंकवादी और लोग कह रहे हैं हिंदू काम किया है, मुसलमान किया है, तो ये लोकतंत्र के लिए एक चुनौती है। आतंकवाद आज पूरी तरह अपनी जड़ें जमा चुकी है तथा देश के विकास में पूरी तरह बाधा बना हुआ है। दुनिया के सभी देशों को मिलाकर इन समस्याओं को जड़ से उखाड़ फेंकने की आवश्यकता है। सब देश मिल करके उखाड़ ले, उखाड़ के चाहेगा तो फेंक सकता है। मान लीजिए कुछ देर पाकिस्तान से जो भी आतंकवादी आते हैं, अगर हिंदुस्तान पाकिस्तान दोनों में अच्छा से राय हो जाए और दोनों मिल करके आतंकवादियों का सफाया कर दे तो आराम से लोकतंत्र चलेगा और लोग आज़ादी से रहेंगे। आतंकवादी गतिविधियों किसी भी लोकतंत्र देश की सबसे गंभीर चुनौती है, देश के विकास में बाधक है तथा लोकतंत्र के लिए क्या है, वो खतरा है। तो ये क्वेश्चन आप रट लीजिए, आपके एग्जाम में डायरेक्ट मैट्रिक के बोर्ड के एग्जाम में डायरेक्ट यही क्वेश्चन देखने को मिलेगा बाबू, रट लीजिए इसको। ठीक है, यहाँ देखिए, चलिए अगला क्वेश्चन मस्ट भी आई क्वेश्चन, जो कि ये भी तीन चार बार पूछा गया है। अगला क्वेश्चन क्या है, हर सामाजिक विभिन्नता सामाजिक विभाजन का रूप नहीं लेती है, कैसे? इसका अर्थ समझते हैं। यानी कि मान लीजिए कि समाज में विभिन्नताएं होती है कि नहीं, अलग अलग विभिन्नता मतलब होता है अलग अलग, ठीक है, अलग अलग विभिन्नता होता है, अलग अलग जात के लोग रहते हैं, अलग अलग धर्म के लोग रहते हैं। तो क्या समाज में अलग अलग धर्म के लोग रहते हैं तो क्या समाज पूर्ण रूप से टूट जाता है, कोई सबको एक दूसरे से नफरत करता है? नहीं बाबू, वो विभाजन का रूप नहीं लेता है। ठीक है, कोई जरूरी नहीं है कि अलग अलग जात के लोग एक ही समाज में रह रहे हैं तो समाज टूट जाएगा, वो देश बर्बाद हो जाएगा, ऐसा नहीं है। भारत में तो कई धर्मों के लोग रहते हैं ना, तो काहे नहीं बर्बाद हो गया? और सब में तो मान लीजिए पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा क्या है, सबसे ज़्यादा संख्या बहुसंख्यक मुस्लिम लोग हैं, फिर भी वो बर्बाद है, क्योंकि वहाँ की सत्ता से लोग वहाँ के सही हैं। आप लोग अलग अलग वीडियो देखे होंगे, वहाँ के लोग बहुत अच्छे हैं बाबू, लेकिन ये आतंकवाद जो है ना, ये दोनों आदमी के बीच में नफरत का बीज बो दिया है। काम करता है ये, हम लोग एक दूसरे से लोग नफरत करना शुरू कर देता है। यहाँ देखिए, हर सामाजिक विभिन्नता यहाँ पे सामाजिक विभाजन का रूप नहीं लेती है, क्योंकि सामाजिक विभाजन का कोई आधार नहीं होता है। सामाजिक विभाजन का कोई एक वजह थोड़े है कि अलग अलग जात के हैं तो लड़ लोगे, कोई भी हो सकता है लोग। अच्छा आप ही देखिए ना, गांव में अलग अलग तरीका से लोग लड़ लेते हैं कि नहीं, तो कोई जरूरी है एक ही जात के लोग होते हैं, घर में लड़ाई हो जाता है तो वह क्या होता है, वो उनमें कौन सी विभिन्नताएं होती है? तो वही बात है, क्योंकि विभाजन का कोई एक आधार नहीं होता है। जो व्यक्ति जिस जाति या जिस समुदाय का जन्म लेता है वह उसी जाति या समुदाय का हो जाता है। मान लीजिए कि आप जिस जाति या समुदाय में जन्म लेते हैं आप उसी जाति के व्यक्ति कहलाते हैं। उदाहरण के लिए मुंबई में मराठियों की हिंसा का शिकार व्यक्ति व्यक्तियों की जाति भिन्न थी, धर्म भिन्न था, लिंग भी भिन्न हो सकता है, परंतु उनके क्षेत्र समान थे। आप खुद देखिए, बहुत लोग क्षेत्र के आधार पर लड़ लेते हैं कि तुम मुंबई का है, हम बिहार के हैं, तो मुंबई वाला बिहार को मार दिया, बिहार वाला मुंबई को मार दिया। ऐसा हुआ था एक बार मुंबई में बाबू, जहाँ पे मुंबई में क्या हुआ था कि वहाँ पे मराठी लोग बिहारी लोगों को बहुत मारे थे। तो यहाँ पे क्या था, जितने लोग भी मुंबई के लोग यहाँ मारे थे, लड़ाई झगड़ा हुआ था, इसमें देखना सबका जाति एक थोड़े होगा, कोई हिंदू भी हो सकता है, कोई मुसलमान, कोई सिख, कोई ईसाई, लेकिन उस समय क्या था, सबकी विभिन्नताएं अलग अलग थी, लेकिन क्षेत्र सेम था, ठीक है। तो इस वक्त ऐसे भी तो लड़ाई का कोई एक वजह नहीं होता है, ठीक है, परंतु उनका क्षेत्र एक ही था। आ गया ना, वे सभी एक ही क्षेत्र उत्तर भारत भारतीय थे, उनका हित समान था, ठीक है, तो लड़ाई का एक कोई वजह नहीं होता है। अगला क्वेश्चन देखिए, ये दो नंबर में कई बार पूछा गया है, संघ सरकार का अर्थ बतावे, ठीक है। जब किसी देश में शासन संचालन के लिए दूसरे स्तर पर सरकार का गठन किया जाता है तो वह संघ सरकार यानी यूनियन स्टेट कहलाता है, ठीक है। किसी भी देश को चलाने के लिए अगर दूसरे स्तर पर यानी दोहरे स्तर पर क्या करते हैं हम लोग, सरकार का गठन करते हैं, तो उसे हम लोग संघ सरकार कहते हैं। चलिए मस्ट वीवीआई क्वेश्चन, प्रश्न कोई भी हो उत्तर यही होगा। ये तो पूछेगा, बिहार वाला क्वेश्चन रट लीजिएगा, क्योंकि बिहार बोर्ड का एग्जाम हो और बिहार वाला क्वेश्चन नहीं है, ऐसा हो नहीं सकता है, तो वीवीआई क्वेश्चन ये है। बिहार में हुए छात्र आंदोलन की प्रमुख कारण क्या थे? बिहार में भी एक बार छात्र आंदोलन हुआ था, ठीक है, उसके प्रमुख कारण, या फिर ये पूछे कि बिहार में हुए छात्र आंदोलन पर विवेचना करें, दोनों में से कोई क्वेश्चन पूछे तो उत्तर यही लिखिएगा। उत्तर है क्या, तो यहाँ ध्यान से देखिए, बिहार में हुए छात्र आंदोलन के प्रमुख कारण बहुमत से है, यानी सबसे ज़्यादा बहुमत से। सन 1971 में कांग्रेस ने गरीबी हटाओ नारा दे करके सत्ता में अपनी बहुमत हासिल की। याद रखिएगा, कांग्रेस 1971 में जब आया तो एक ही तो नारा था कि गरीबी हटाओ, लेकिन आज देख लीजिए ना, गरीबी हटाओ नहीं है, नेताओं का नारा गरीबों को हटाओ हो गया है। उनका नारा था गरीबी हटाओ और उससे वो इलेक्शन जीत गई। परंतु 1971 से बहत्तर तक लोगों को किसी भी प्रकार की कोई सुविधाएं प्राप्त नहीं हुई। अरे तुमने बोला गरीबी हटाओ और अभी तक दो साल में कोई सुविधाएं नहीं दिया। मानसून के कारण कुछ यहाँ पे कारण हुए कम फसलों के उत्पादन से भी समाज, पूरे समाज क्या था, असंतोष था। मानसून बारिश वगैरह कभी ज़्यादा हो जाता है तभी भी फसल नष्ट हो जाता है, कम होता है तभी भी नष्ट हो जाता है, तो इससे समाज काफ़ी नाखुश था, यानी असंतोष था। मार्च 1974 में बेरोजगारी एवं खदानों की कीमतों में वृद्धि हो गई। अब कोई भी उत्पादन नहीं होगा तो बेरोजगारी बढ़ेगा और खदानों में हर चीज़ में का दाम बढ़ जाएगा। कारण यहाँ पे बिहार के छात्रों ने सरकार के खिलाफ विरोध छेड़ दिया, यानी कि विरोध छेड़ दिया, जिसे छात्र आंदोलन के नाम से जाना जाता है। इस छात्र आंदोलन के सबसे प्रमुख नेता जयप्रकाश नारायण थे, जयप्रकाश नारायण। और ये जो पार्टी सत्ता में इलेक्शन जीती थी वो इंदिरा गांधी थी। कौन थी? इंदिरा गांधी।
चलिए अगला क्वेश्चन ये भी पूछा गया प्रश्न है, इसको भी रट लीजिए बाबू, यही क्वेश्चन आपके एग्जाम में डायरेक्ट देखने को मिलेगा, समझ जाइए, ये वायरल प्रश्न है। राजनीतिक दल को लोकतंत्र का प्राण क्यों कहा जाता है? हम लोग जो ये राजनीतिक जो चल रहा है वाकई में लोकतंत्र के लिए सही है? पहले भी तो राजनीतिक होता था, लेकिन राजनीतिक दल को लोकतंत्र का प्राण क्यों कहते हैं? तो देखिए, राजनीतिक दल में यहाँ पे लोकतंत्र में राजनीतिक दलों का महत्वपूर्ण स्थान होता है। सरकार के संचालन में ये महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। सरकार को चलाने के लिए राजनीति करना जरूरी होता है, ठीक है। राजनीतिक दल यहाँ पे चुनाव में भाग लेते हैं, अलग-अलग दो गो दल है तो चुनाव में भाग लेंगे, जिसको ज़्यादा वोट मिलेगा वो विजयी होगा, इसका मतलब जनता इसको ज़्यादा मान रही है। देखो, अपने उम्मीदवारों को खड़े करते हैं तथा चुनाव में जीत हासिल करने के बाद एक सरकार का निर्माण करते हैं, और ये दल लोकतांत्रिक देशों के जीवन का एक अंग बन चुके हैं और ये जनता के राजनीतिक, जनता को राजनीतिक प्रशिक्षण देते हैं। ये न केवल राजनीतिक कार्य करते हैं बल्कि गैर राजनीतिक कार्य भी करते हैं। जैसे कि राजनीतिक में ये नहीं कि खाली राजनीति करे, देश के बारे में यही सोचे कि देश दूसरे देश से कैसे बचाया जाए, हथियार कैसे बचाए, नहीं, देश के अंदर भी जो भी समस्याएं आती है उस पर विचार करते हैं। जैसे कि देखिए बाढ़, भूकंप, देखो आगजनी, भूकंप, ये सब जितना भी है सुखाड़ वगैरह प्राकृतिक आपदाओं के दौरान ये जनता की सेवा कर सरकार का क्या करती है, सहयोग प्रदान करती है। राजनीतिक दल जनता एवं सरकार मध्य सेतु का भी कार्य करती है। याद रखिएगा, राजनीतिक दल क्या करता है, जनता, ये मान लीजिए कि लोग हो गए और ये सरकार हो गई, तो इन दोनों के बीच में जिस तरह मीडिया काम करती है उसी तरह नेता लोग काम करते हैं। ये मान लीजिए कि आपने वोट दे करके किसी को विधायक बना दिया, कुछ देर के लिए समझिएगा, और वो विधायक किससे डायरेक्ट यहाँ पे, अ, क्या बोलते हैं, ये राज्य सरकार से जुड़ा रहता है। अपनी समस्याओं को जिसको वोट दिए हो उसको बताओगे, वो आपकी समस्याओं को सरकार को बताता है, तो ये बिचवनिया का काम करता है, ठीक है। इसके साथ ही विपक्ष में रहने वाले पार्टी सरकार की गलतियों को क्या करता है, नीतियों की आलोचना करके उसे उचित मार्गदर्शन देता है। एक और बात है, एक चीज़ दिमाग में बैठा लीजिए, विरोधी का भी होना जरूरी है। अगर आपका कोई विरोध कर रहा है तो समझिएगा सबसे बड़का दोस्त आपका वही है। पता है कैसे, ध्यान से समझिएगा, बताएगा कि आप में क्या क्या कमी है। मान लीजिए कि वो इलेक्शन जीत गया, एक वो हार गया, तो हारने वाला बार बार कहेगा कि क्या विकास किया है बताओ, अभी तक सड़क नहीं बनाए, तब इसको याद आएगा अच्छा हाँ सड़क वो ना बनाना है, तो जाके सड़क बना देगा। बताओ हर चीज़ जो जो भूल रहा है ये बता रहा है कि नहीं, इसको लग रहा है हम विरोध कर रहे हैं, लेकिन नहीं, तुम काम में इसकी मदद करें, तो विरोधियों का होना भी क्या होता है, जरूरी होता है। यहाँ देखिए, अब देखिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन क्या है, लोकतंत्र किस तरह उत्तरदायी एवं वैध सरकार का गठन करती है। लोकतंत्र जो है उत्तरदायी और नहीं सही सरकार का गठन कैसे करती है। तो यहाँ पे दो कारण लिखा है। अब कारण बना के जितना टॉपिक वाइज लिखेंगे ना अच्छा नंबर मिलेगा, और ये 5 नंबर में ये पूछा जाता है। तो देखिए बाबू, उत्तरदायी सरकार का मतलब क्या होता है। लोकतंत्र एक उत्तरदायी सरकार है क्योंकि यह लोगों की सरकार है, लोगों द्वारा बनाई गई है तथा लोगों के लिए बनाई गई है। लोग यहाँ पे सरकार बनाने के लिए अपने प्रतिनिधियों का चुनाव करते हैं। प्रतिनिधि लोगों के प्रति जिम्मेदार जिम्मेवार होते हैं। लोगों को अधिकार है कि यदि वे प्रतिनिधि के कामकाज से संतुष्ट नहीं है तो अपने प्रतिनिधि को बदल सकते हैं। यही तो लोकतंत्र में उत्तरदायी होता है ना जी, कि जब चाहे आप अपनी सरकार को बदल सकते हैं, बस दो बट्टा तीन हिस्सा सरकार के विरोध में हो जाए, कोई भी सरकार बदल सकती है। ये समझ गए। अगला है वैध सरकार। आप समझ गए उत्तरदायी सरकार का होता है, अब समझिए वैध सरकार। लोक, यहाँ थोड़ा सा इसको साइड कर दें, लोक यहाँ पे लोकतंत्र सरकार एक मामले में निश्चित रूप से अन्य शासकों से बेहतर है। यह वैध शासक व्यवस्था है। यह यहाँ पे सुस्त हो सकती है, कम कार्यकुशल हो सकती है। इस क्वेश्चन के यहाँ पे देखिएगा, वैध सरकार, लोकतंत्र सरकार एक मामले में निश्चित रूप से अन्य शासकों से बेहतर है। लोक जो वैध सरकार है अन्य शासकों से बेहतर माना जाता है। यह वैध शासन व्यवस्था है, यह सुस्त हो सकती है, कम कुशलता हो सकती है, इसमें भ्रष्टाचार हो सकता है, ये लोगों की जागरूकता को कुछ हद तक अनदेखी कर सकती है, लेकिन लोकतांत्रिक शासन व्यवस्था लोगों की अपनी शासन व्यवस्था है। इसी कारण पूरी दुनिया में लोकतंत्र का विचार के प्रति जबरदस्त समर्थन है। यहाँ वैध सरकार रहेगा, वैध सरकार का मतलब कोई ऐसा सरकार जिसको लोग नहीं चुने हैं तो वो अपना मनमानी करेगी, लेकिन लोगों द्वारा चुना गया सरकार जो होता है वो क्या करता है, लोगों के हित में काम करता है, क्योंकि नहीं करेगा तो पाँच साल के बाद हटा दिया जाएगा, बीच में भी हटाया जा सकता है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है, क्यों सिर्फ जाति के आधार पर भारत में चुनावी नतीजे तय नहीं किए जाते हैं? आप बताइए, बोल रहा है कि जाति के आधार पर काहे नहीं भारत में चुनाव होता है? बाबू अगर जाति के आधार पर होगा तो जो इलेक्शन जीतेगा, खुद सोचिए, जो चुनाव जीतेगा वो अपने सिर्फ जात का काम करेगा ना, ठीक है। इसके दो कारण बताना है कि जाति के आधार पर चुनावी नतीजे काहे नहीं तय होता है। समझिएगा यहाँ आप ध्यान से। जिस निर्वाचन क्षेत्र में जिस जाति के मतदाताओं की संख्या अधिक होती है वहाँ प्रायः क्या होता है, सभी राजनीतिक दल उसी जाति के उम्मीदवार को टिकट देते हैं। मान लीजिए कि कोई ये एक प्रकार का राज्य हो गया और इस जात में कोई एक अलग बहुत सारा जात है, बहुत सारा जात मिलकर मान लो कि एक राज्य बना है और एक ही जात के लोग इस टोला में, इस इलाका में ज़्यादा हैं, तो जानते हो पार्टी क्या करती है, इस जात में इसी जात के एक आदमी को टिकट दे देती है ताकि आराम से यहाँ से ये इलेक्शन जीत जाएगा, यही करती है। लेकिन उस हिसाब से करना उचित नहीं है, देश का विकास नहीं होता है। अतः यहाँ देखिए, अतः जाति विशेष के मतदाताओं को वोट विभिन्न दलों के उम्मीदवारों के बीच बांट दिए जाते हैं। यहाँ पर देखिए, उम्मीदवारों को अपनी जाति के मतदाताओं के साथ साथ अन्य जाति के मतदाताओं का मत अवश्य आवश्यकता जीतने के लिए होती है। यानी कि अब जाने के एक ही जाति के सिर्फ वोट लेकर इलेक्शन नहीं जीत सकते हैं, ठीक है। इसीलिए जाति के आधार पर यहाँ चुनाव नहीं किया जाता है, सभी जाति का समर्थन चाहिए, क्योंकि हमको जात का विकास नहीं करना है, पूरे देश का विकास करना है। इसीलिए हम लोग जाति के आधार पर चुनावी नतीजे तय नहीं करते हैं, ठीक है। यहाँ देखिए, परिवारवाद और जातिवाद बिहार में किस तरह लोकतंत्र को प्रभावित करते हैं। देखिए बाबू, सबसे खतरनाक चीज होता है लोकतंत्र को बर्बाद करने का, वो होता क्या है, परिवारवाद। मान लीजिए कि आज कोई मुख्यमंत्री है, क्या है, मुख्यमंत्री, और मुख्यमंत्री अगर ये कुछ दिन के बाद से बूढ़ा हो गया, इसकी मृत्यु हो गई, तो यहाँ इसका लड़का अगर मुख्यमंत्री बन जा रहा है तो इसी को कहते हैं परिवारवाद। यानी उसी परिवार के लोग अगर बार बार राजनीति कर रहे हैं तो उसे परिवारवाद, और ये सबसे बड़ा घातक है हमारे लोकतंत्र के लिए, क्योंकि क्या गारंटी है, हम लोग लोकतंत्र का चुनाव क्यों किए, ताकि जो भी अच्छा नेता होगा वो क्या करेगा, विकास अच्छा करेगा। कोई गारंटी है कि पहले ये मुख्यमंत्री थे अच्छा काम किए तो इनका लड़का भी अच्छा काम करेगा, जो अच्छा काम करेगा हम लोग उसको वोट देंगे। तो कभी भी राजनीतिक लोकतंत्र में परिवारवाद नहीं आना चाहिए, ये लोकतंत्र को प्रभावित करता है। जातिवाद नहीं आना चाहिए, जाति के आधार पर भी हम लोग को किसी को वोट नहीं देना चाहिए, क्योंकि जाति के आधार पर अगर कोई वोट देगा तो वो जात के बारे में सोचेगा, देश के बारे में नहीं सोचेगा। यहाँ देखिए क्वेश्चन क्या है, यहाँ उत्तर इसका दिया लिखा है कि बिहार में परिवारवाद सबसे ज़्यादा यही होता है, एक ही जाति एक ही घर का लोग का वो मुखिया बन जाएगा तो को वो विधायक बन जाएगा। परिवार और जातिवाद लोकतंत्र को कई मायने में प्रभावित कर रहा है, ठीक है। यहाँ पर परंपरा बनी है कि जिस जनप्रतिनिधि का निधन या इस्तीफे का कारण कोई सीट खाली हुई है उसके ही परिवार के किसी भी व्यक्ति को चुनाव का टिकट दिया जाता है। यह बिहार के लोकतंत्र के साथ साथ भारत के लोकतंत्र को भी प्रभावित करता है। जातिवाद के आधार पर बिहार की जाति के आधार पर बंटवारा यहाँ के क्या हो जाएगा, लोकतंत्र को क्या करता है, लोकतंत्र के लिए खतरा होता है। तो ये याद रखेंगे कि लोकतंत्र के लिए खतरा है। अगर वो मृत्यु हो जाते हैं या फिर इस्तीफा देते हैं तो उनके घर का किसी को टिकट नहीं मिलना चाहिए, जो विकास करेगा उसी को मिलना चाहिए टिकट, ताकि वो इलेक्शन लड़ सके, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, मस्ट वीवीआई क्वेश्चन है, जन लोकतंत्र की जनता के द्वारा जनता के लिए शासन है कैसे? तो आप बताइए, जो लोकतंत्र है जनता के द्वारा चुना जाता है कि नहीं, और किसके लिए काम करती है? जनता के लिए काम करती है। तो लोकतंत्र में जनता का चुनाव यानी कि सॉरी जनता चुनाव कर यानी जनता चुनती है अपने प्रतिनिधि को चुन करके सरकार का निर्माण करती है, जिसके कारण सॉरी इसमें किसी प्रकार का दबाव नहीं होता है। यह सरकार जनता द्वारा जनता के लिए काम करती है। आप बताइए, जब आप वोट देने जाते हैं तो आपको कोई सरकार दबाव देती है कि आप हमको वोट दीजिए? दबाव नहीं देती है। अगर आपको सरकार अच्छी लगे तो वो क्या कीजिए, आप उसको चुनिए और वो आपके लिए काम करेगी, ठीक है। अगला क्वेश्चन मस्ट वीवीआई बिहार वाला है, इससे तो क्वेश्चन हर हाल में रहता है। वीवीआई है मेरे बाबू, रट लीजिए इसको, रट लीजिए। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो अपने प्यारे से चैनल Gyapan Academy को आपन एकेडमी बना लीजिए, ठीक है। चलिए ये देखिए, बिहार में बिहार के राजनीतिक में महिलाओं की भागीदारी। आप बताइए, बिहार में तो राजनीतिक होता है, लेकिन महिला भी आकर के राजनीति करती है, नेता बनती है। लोकतंत्र के विकास में कहाँ तक सहायक है? क्या लोकतंत्र में विकास होगा, और विकास होगा तो कहाँ तक सही है, सहायक है, उचित है, बताइए। तो देखिए, आज की महिलाएं राष्ट्र की प्रगति के लिए पुरुषों के साथ कंधे से कंधा मिलाकर चल रही है, यानी बराबरी करते चल रही है, ठीक है। खेती बाड़ी से लेकर के वायुयान उड़ाने और अंतरिक्ष तक जा रही है, ठीक है। इसके बावजूद वे दोहन दर्जा का शिकार है, यानी दोहन होगा यहाँ पे, दोहन दर्जा, यानी फिर भी कहीं कहीं समाज में महिलाओं को नीचे दिखाया जाता है कि तुम ये बाहर नहीं निकल सकती हो, तुम ज़्यादा क्यों हंसती है, ऐसे ऐसे लोग नियम महिलाओं पर लगाए हैं, ठीक है। घर में हमेशा रहो, महिलाओं का काम है घर में रहना, ऐसा लोगों का मानना है, ठीक है। लेकिन बिहार, यहाँ पे देखिए, बिहार सरकार ने क्या किया है, ध्यान से समझिएगा। बिहार सरकार ने पंचायती राज अधिनियम में महिलाओं को पचास परसेंट सीट आरक्षित कर दिया, यानी कि याद रखिएगा, आपसे पूछा जाएगा कि फिफ्टी परसेंट सीट किस किसके द्वारा दिया गया है, तो पंचायती राज अधिनियम में दिया गया है। उनके राजनीतिक भागीदारी को स्पष्ट कर दिया है।
आज यहाँ पे ज़रूरत है पंचायतों की तरह राज्य और विधानसभा में महिलाओं की सीटों को सीट आरक्षित कर। अब देखिए, जिस तरह पंचायत में महिलाओं का सीट आरक्षित कर दिया गया है, यानी आरक्षण छूट दे दिया गया है, उसी तरह विधानसभा में महिलाओं के छूट माने महिलाओं को इलेक्शन में छूट यानी आरक्षण मिलना चाहिए। इससे राजनीतिक क्या होगा, राजनीतिक स्तर ऊंचा उठता जा सके, ठीक है। और संसद में महिलाओं को 33% आरक्षण देने का प्रस्ताव जो अभी लंबित है, अभी वो दिया नहीं गया है, माने कहा गया है कि 33% उन लोगों का आरक्षण दिया जाएगा, उनके राजनीतिक क्षेत्र में ऊंचा और उतने ही एक अच्छा प्रयास माना जा सकता है। अतः बिहार में चाहे पंचायत स्तर पर या विधान या लोकसभा में महिलाओं की भागीदारी बढ़ बढ़ानी होगी, यानी होगी यहाँ पे होगा, बढ़ानी होगी, तभी लोकतंत्र का विकास हो सकता है, ठीक है। तो याद रखिएगा, महिलाओं का अगर हर जगह सीट बढ़ाया जाएगा, महिलाओं को ज़्यादा मतलब प्रमोट किया जाएगा, तो बताइए अगर कुछ देर के लिए मान लीजिए कि एक घर को खर्च को चलाने के लिए एक हस्बैंड काम कर रहा है, अगर उसमें सात महिला भी देने लगी तो दो जन मिल करके उसको काफ़ी ज़्यादा डेवलप कर सकते हैं, यानी महिलाओं का योगदान भी बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए, ये क्वेश्चन मस्ट भी भी आई है, जो कि हमको लग रहा है मैंने पाँच सात बार पूछा, हर साल पूछ ही देता है इसको, ठीक है। तो ये क्वेश्चन का क्या कीजिएगा, यहाँ देखिए ये जो क्वेश्चन है आपका, देखिए भारत एक धर्मनिरपेक्ष देश है। कैसे? धर्मनिरपेक्ष का मतलब होता है जहां सभी धर्म के लोग आज़ादी से निवास करें और अपना अपना त्यौहार आज़ादी से मनाएं, किसी धर्म का रोक टोक नहीं है, उसे धर्मनिरपेक्ष देश कहते हैं। तो भारत में सभी धर्म के क्या रहते हैं, लोग निवास करते हैं और स्वतंत्र रूप से अपने धर्मों को मानते हैं, इसीलिए भारत को धर्मनिरपेक्ष देश बोला जाता है। तो उम्मीद करते हैं कि आपको समझ में आया होगा। इस बार परीक्षा में बाबू यही सवाल आएगा, रट लीजिए। तो ये पूर्ण रूप से आपका लोकतंत्र से कंप्लीट हुआ, तेरह क्वेश्चन वीवीआई क्वेश्चन है, रट लीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि ऐसे ही वीडियो जब भी अपलोड हो तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचे। तो उम्मीद करते हैं कि आपको समझ में वीडियो आया होगा, लगा हो वीडियो शानदार तो शेयर करो बार बार। तो फिर मिलेंगे हम लोग अगले वीडियो में नेक्स्ट लिस्ट नेक्स्ट बुक के साथ डायरेक्ट। तब तक के लिए जय हिंद और।